हेलो र्फिवन मैं मित्हुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी साका रिजल्ट आच्छे होनगे जिन लोगों का BO EES शभी स्वह लोगों का रिजल्ट आचुका है आप पाश हो या फेलματα प्सेर्ट आपका आ साथ अब बात करते हैं कि यह result जो है आप pass हो या fail हो यह कैसे check करोगे इसके बारे में complete information आपको इस वीडियो में मिलेगी by the way मैं बता दो जिन लोगों की result हो जाता है वो हमारे course के साथ enroll करा सकते हैं 500 rupees में इसमें आपको 6 session कराये जाएंगे online इससे आपको idea लगेगा कि कैसे आपको selection लेना है by the way कुछ लोगों ने जो पिछली बार जिन लोगों ने selection लिया है उनसे भी आपका interaction कराये जाएगा ताकि आप जो है अच्छे से exam को qualify कर पाओ तो tension लेने के जरूरत नहीं है आप इंडॉल करा सकते हो यहां से मेरी email id देख लो yourmithun sing at the rate gmail.com पे आप मुझे email कर सकते हो if you are on instagram then do follow me at the rate imithun sing वहां से भी interaction हो सकती है course के बारे में जानकारी आपको दी जाएगी अब मैं आपको लेकर चलता हूँ देखे result आप जो है कैसे check out करोगे सबसे पले यहां से मैं आपको एक result दिखाता हूँ देखे यह result आप यहां से देख पाओगे अब देखे कुछ अगर आपका ऐसा result आ रहा है यहां से देखो यहां पे जो total score है 200 में आप कितना normalized score ला रहे हो यह बहुत important है यहां से देखना आपको जो है जरूरी है अब देखे इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे और मैं आपको पुराने जो notification है वहां पर लेकर चलता हूँ अगर यहां score आपका 100 है समझ रहे हो 200 में अगर 100 अगर आप ला रहे हो 100 ला रहे हो इसका मतलब आप जो है किसी भी post के लिए जो है eligible हो जाते हो LSB के लिए नहीं बलकि आप CSB के लिए eligible हो जाते हो देखे LSB क्या होता है कि जिल लोगों ने CSB का exam नहीं दिया है या फिर जिनका 50% से कम है वो भी यहां पे apply कर सकते हैं और LSB में salary कम होती है CSB के मुकाबले आप लोगों ने exam दिया है CSB का अब मैं आपको सीधे लेकर चलता हूँ देखे official notification की और जिससे आप जो है जानकारी प्राप्त कर सकोगे कि कैसे आपको apply वगरा करना था चलिए मैं आपको instruction वाला जो है ये देखो ये PDF आई होई थी आप लोगों ने यहां से पढ़ाओगा इस PDF को देखाओगा अब यहां से अगर आप आओगे तो देखे यहां पर इन्होंने जो है बिल्कुल crystal clear जनकारी दी थी मैं आपको एग वर दिखा देता हूँ यहां से देखो इस online screening test वाले अगर आप notification को पढ़ोगे यहां पर देखे इन्होंने लिखा रखा है regular candidate जो भी अगर 50 number लाते है 100 में 100 number लेकिन यहां पर exam आपका कितना हुआ है 200 number का तो 200 में अगर आप 100 number ला रहे हो तो आपका काम बनेगा अगर आप 80 नमर ला रहे हो 200 में अगर आपका score 80 है sorry 200 में अगर 80 है आपका तो भी आपका जो है काम चल जाएगा लेकिन वो जो है fixed term vacancy के लिए ad hoc वाले vacancy के लिए अपलाई कर सकते हैं आर्मे public school में आज रात को 8 बच कर 10 मिनट पे एक वीडियो आएगी वो वीडियो जरूर देख लें कैसे interview होता है demonstration कैसे होता है computer test कैसे होता है तैयारी कैसे करनी है exam में कैसे appear होना है each and everything vacancy कैसे आप find out करोगे कहां कहां से आई हुई है खेर आज 3-4 vacancy में आप लोगों के लिए post करने वाला हूँ अलग-अलग state की तो please bell icon जरूर दबाले जो लोग पहली बार चैनल पे हैं चले को subscribe जरूर कर ले ताकि आपको regular vacancy के बारे में जानकारी मिलते रहे तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में I hope कि आपकी जानकारी clear हो गई होगी याद रखना है आपको मैंने जो बताया 200 में आप अकर 100 नमबर ला रहे हो तो आप सभी के लिए eligible हो अगर आप 80 नमबर ला रहे हो 200 में तो आप जो है fixed term के लिए ही आपने आपको पाते हो तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में Thank you so much